प्रणाम आचार्य जी। वैसे ज़्यादा समय हुआ नहीं, कुछ गत महीने ही होंगे जब से आपकी वीडियोस देख रहा हूँ यूट्यूब पे, तो पहला ही मौका मिला आपसे संगति करने का। तो एक्चुअली दो मिले जुले से सवाल थे। एक तो उद्देश्य ऑब्जेक्टिव का था कि पूरा संसार या ब्रह्मांड भी जो चल रहा है इसका कुछ उद्देश्य है या मतलब जो हम साइंस में पढ़ते आते हैं बस वैसे ही है, बिग बैंग हुआ उसके बाद चल रहा है एवोल्यूशन या डिवोल्यूशन जो भी चल रहा है, कहीं सिद्ध होगा या कुछ ना माने कि नहीं होगा, जैसा भी चल रहा है चलता रहेगा। और दूसरा पात्रता को लेकर है, हम जैसे एक इंसान को देखें और बाकी सारे जीवों को एक तरफ देख लें तो जो आईक्यू मिला, इंटेलिजेंस मिला, जो भी क्रिएटिविटी मिली, वो 19-20 का फ़र्क नहीं है। इंसान में इतनी ज़्यादा और बाकी किसी और जीव जंतु में नहीं है। तो उसको इस पर्सपेक्टिव में कैसे देखेंगे वो क्यों मिली हमें? क्योंकि अगर मैं हिस्ट्री देखूं, अपना रिपोर्ट कार्ड, ट्रैक रिकॉर्ड देखूं इंसान का, तो हमने उसका मोरलेस अब्यूज़ ही किया है। जिस फॉर्म में हमें मिली थी धरती, मैं अपना भी जीवन काल देखूं, 40 साल पहले जो थी धरती, 40 साल बाद तो कुछ ना कुछ दुर्गति हुई है। तो ये जा किस तरफ रहा है? मैं लायक भी हूँ, मतलब एज ए ह्यूमन बीइंग हम इस लायक भी हैं या हमें जैसे एनॉमली है कि हमें यार गलती से मिल गई है और हम मोरलेस कुछ नहीं है, एक भस्मासुर हैं। जैसे कुछ किसी बाकी जीव किसी को खा रहा हो तो वो भी ठीक बात है, हम तो मतलब हमें मालूम है हम इसी तरह खाते रहे तो हम अपना ही नाश करेंगे, फिर भी हम खाए जा रहे हैं।
जब हम कहते हैं कि क्या ब्रह्मांड का कोई उद्देश्य है, पूरे अस्तित्व का कोई उद्देश्य है, तो वो उद्देश्य किसके लिए, ये बात कभी नहीं भूलनी चाहिए। हम्म? बात तो हम ही कर रहे हैं ना ब्रह्मांड की। ब्रह्मांड स्वयं तो आया नहीं है पूछने कि मेरा उद्देश्य बता दो। तो ब्रह्मांड का कोई उद्देश्य होगा भी तो उसी के लिए होगा ना जो उसके उद्देश्य के बारे में जिज्ञासा कर रहा है। तो ब्रह्मांड का उद्देश्य निश्चित रूप से है, और वो क्या है? उसका उद्देश्य है आपको आपकी मुक्ति में सहायता देना। लेकिन हम कह दें कि ये ब्रह्मांड का उद्देश्य है तो बात पूरी तरह ठीक नहीं है, क्योंकि उद्देश्य होने के लिए पहले चेतना होनी चाहिए। जहां चेतना नहीं है वहां क्या उद्देश्य होगा? पत्थर का क्या उद्देश्य होगा? उसका अपना तो कुछ उद्देश्य होता नहीं। आप पत्थर को किस तरह इस्तेमाल करते हैं इसमें आपका उद्देश्य होता है, पत्थर का अपना तो कोई उद्देश्य होता नहीं।
तो आप पर निर्भर करता है फिर कि आप अपने जीवन के उद्देश्य को पहचानते हैं या नहीं। आप यदि पहचानते हैं तो ब्रह्मांड सहायक हो जाएगा। आप नहीं पहचानते तो वही ब्रह्मांड आपके लिए माया बनकर आपको भटकाए रखेगा। तो बात अपने आप को और फिर अपने जीवन के उद्देश्य को पहचानने की है। आप स्वयं को जान गए, अपने उद्देश्य को जान गए तो हितैषी है, मित्र है ब्रह्मांड। आप स्वयं को नहीं जानते तो पूरा संसार और आपका जीवन आपका ही दुश्मन बन जाएगा। हम्म? उपनिषद कहते हैं ना कि आपका बड़े से बड़ा मित्र भी आप स्वयं हैं और बड़े से बड़ा शत्रु भी आप स्वयं हैं। सही प्रयोग करना जानो तो जो कुछ भी है सामने वो काम ही आएगा, सदुपयुक्त ही होगा। और सही उपयोग नहीं करना जानो तो सामने कोई अमृत का कटोरा भी रख देगा तो वही कटोरा उठा के अपना सर फोड़ लोगे। अमृत फेंक दोगे और कटोरा उठाओगे और अपना सर फोड़ लोगे। तो ये हम पर निर्भर करता है। हम्म भूलिएगा नहीं कि ब्रह्मांड के दृष्टा आप हैं। ब्रह्मांड है भी, इसके अनुभोक्ता सिर्फ़ आप हैं। ब्रह्मांड जैसी कोई हस्ती है, इसको प्रमाणित करने वाले सिर्फ़ आप हैं। तो ब्रह्मांड का कोई उद्देश्य है भी तो सिर्फ़ आपके लिए, और अन्यथा अपने लिए ब्रह्मांड का तो कोई अस्तित्व ही नहीं है तो उद्देश्य क्या होगा? भूलिएगा नहीं कि ब्रह्मांड अपने आप में कोई स्वतंत्र, आजाद, ऑब्जेक्टिव तथ्य नहीं है। आप हैं तो ब्रह्मांड है, चेतना नहीं तो ब्रह्मांड नहीं। तो ब्रह्मांड का उद्देश्य है भी तो किसके लिए? फिर आपके लिए, आपकी चेतना के लिए। ये एक बहुत भिन्न दृष्टि है पूरी दुनिया को देखने की। जब आप दुनिया को देखते हैं कि ये मेरे भोग की वस्तु है तो आपका एक रिश्ता बनता है दुनिया से। दुनिया माने ब्रह्मांड, संसार, मैं जो भी बोलूँगा वो सब समानार्थी समझिए, विश्व बोल दूँ वो भी वही बात है। जब आप कहते हैं कि ये दुनिया मेरे भोग के लिए बनी है तो दुनिया से आपका एक रिश्ता बनता है। और जब आप समझ जाते हैं कि ये जन्म आपका पूरा जीवन और पूरा संसार आपकी मुक्ति में सहायता करने के लिए है, तो आपका स्वयं से, जीवन से, समय से, संसार से, सब संसाधनों से एक बिल्कुल अलग संबंध बनता है। फिर आप ये नहीं कहते कि मैं दुनिया में आया हूँ दुनिया को भोगने, लूटने, नोचने, खसोटने के लिए। फिर आप तलाशते हो कि यहाँ ऐसा क्या है जो मुझे सच्चाई की ओर ले जाएगा, यहाँ ऐसा क्या है जो मुझे मेरे भ्रमों से और बंधनों से आज़ाद कराएगा। समझ में आ रही है बात? लेकिन जैसा कि स्पष्ट है, ज़्यादातर लोग कोई अंतर्दृष्टि रखते नहीं। उनके लिए ब्रह्मांड बिल्कुल वही चीज़ होता है जो वो है ही नहीं। वो ब्रह्मांड को एक वस्तुगत तथ्य, एक ऑब्जेक्टिव रियलिटी की तरह देखते हैं। यही द्वैत है, वो कहते हैं मैं हूँ और ये दुनिया है और मैं कुछ दिनों के लिए इस दुनिया में हूँ, उसके बाद मैं चला भी जाऊँगा तो ये दुनिया तो रहेगी। मेरे आने से पहले भी दुनिया थी, मेरे जाने के बाद भी थी, कुछ दिनों के लिए आया हूँ, चलो जल्दी से मज़े मार लो, भोग लो, भोग लो। ये नतीजा है विचार न करने का, ये नतीजा है दर्शन में, फिलॉसफी में न बैठने का, ये अचिंतन का नतीजा है, ये नतीजा है आध्यात्मिक न होने का। विचार, फिर दर्शन और फिर अध्यात्म, ये तीनों एक ही श्रृंखला में होते हैं। और आम आदमी के पास इस श्रृंखला की पहली कड़ी भी नहीं होती। आम आदमी तो विचारक भी नहीं होता। बहुत कम लोग होते हैं जो अपने बारे में, जीवन के बारे में गहराई से सोचते हैं। जहाँ विचार नहीं वहाँ दर्शन नहीं, जहाँ दर्शन नहीं वहाँ अध्यात्म नहीं। तो हमें जब कुछ नहीं पता होता तो फिर हम दुनिया के प्रति सिर्फ एक क्रूर, हिंसक भोग की दृष्टि रखते हैं। और वही वजह है कि आपने कहा कि पिछले चालीस साल में हमने पृथ्वी की उतनी दुर्गति कर डाली जितनी पिछले दस लाख साल में नहीं हुई थी। चाहे वो वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड का अनुपात हो, जो कि 40 साल में लगभग डेढ़ गुना हो गया है। पिघलते ग्लेशियर हो, प्रदूषण हो। आप जहाँ बैठे हैं वहाँ आज का एक्यूआई आपको पता है ना कितना है? एयर क्वालिटी इंडेक्स कितना है? हम्म? चार सौ हाँ। चार सौ। और स्वस्थ स्तर कितना होता है? पचास से नीचे। पचास से नीचे का स्तर होता है और आप चार सौ पर बैठे हैं खुद ही करके और फिर हम कहते हैं कि हमारे पास बुद्धि है। हम कहते हैं हम विशेष हैं। ये सब प्रकृति के गुण हैं, इनमें कुछ विशेषता नहीं है। मनुष्य की विशेषता यदि है भी तो अधिक से अधिक एक संभावना की तरह होती है, तथ्य की तरह नहीं। सिर्फ़ कोई मनुष्य है, इस तथ्य के कारण आप उसको विशेष या जानवरों से श्रेष्ठ नहीं बोल सकते। उसमें अगर कुछ विशेष माने अलग, कुछ खास है भी तो ये कि उसके पास एक संभावना भर है ऐसी जो अन्य जीवों के पास नहीं होती। वो संभावना क्या है? आत्मज्ञान की। लेकिन साथ ही साथ उसमें एक और संभावना है जो अन्य जीवों के पास नहीं होती, वो ये है कि अगर आत्मज्ञान नहीं होगा तो ये आदमी राक्षस बन जाएगा। तो हमें जो विशिष्ट संभावना दी गई है मनुष्य जन्म लेने पर, वो दोनों दिशाओं में है। एक संभावना ये है कि आप दैवीयता को प्राप्त हो जाओ, जग जाओ, और उसका माध्यम मैंने बता ही दिया, चिंतन, दर्शन, अध्यात्म। और दूसरी संभावना यह है कि आप जानवरों से भी बदतर जानवर बन जाओ। और शर्त यह रख दी गई है हमारी हस्ती में कि अगर पहली संभावना को प्राप्त नहीं होगे तो दूसरी संभावना निश्चित है। आप ये नहीं कह सकते कि मैं न देवता हूँ, न दानव हूँ, मैं तो बस इंसान हूँ। पशु बिल्कुल कह सकता है कि मैं, हाँ, न भगवान हूँ, न शैतान हूँ, मैं तो बस जानवर हूँ, और बिल्कुल ठीक है। ये बात पशु पर बिल्कुल उपयुक्त है कि भाई मैं बहुत ऊँचा नहीं उठ सकता तो मैं बहुत नीचा भी नहीं गिरा हुआ हूँ, मैं जैसा पैदा हुआ था मैं पशु हूँ, गाय गाय है, कुत्ता कुत्ता, शेर शेर है, हिरण हिरण है। वो अपनी अपनी प्रकृतिगत व्यवस्था के अनुसार व्यवहार करते रहते हैं। कभी आपको कोई बहुत गिरा हुआ शेर नहीं मिलेगा, कभी आपको बहुत कोई उठा हुआ हिरण नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा कोई शेर जो आत्मज्ञान के लिए अपनी गुफा में बैठ गया धूनी रमा करके। कोई आपको विचारक मगरमच्छ नहीं मिलेगा।
साथ ही साथ कोई ऐसा मगरमच्छ भी नहीं मिलेगा जो होलोकॉस्ट करने पर उतारू हो। मार ही दूँगा जिन लोगों को पसंद नहीं करता, उनकी पूरी प्रजाति का सफाया कर दूँगा। मिला कोई ऐसा मगरमच्छ? मछली खाता है, मछलियों के साथ रहता है, लेकिन ऐसा तो हमने कहीं नहीं सुना कि सारी मछलियाँ खा के साफ कर दी। कह रहे मैं ही मैं रहूँगा। तो पशु दोनों ओर से संभावनाओं से मुक्त हैं। इसको आप ऐसे भी कह सकते हो कि पशु दोनों ओर से संभावनाओं से हीन हैं। उनको ना उठने की संभावना दी गई है, ना गिरने की संभावना दी गई है, तो मस्त हैं। उनको बीच में एक सुरक्षित स्थान दे दिया गया है जहाँ उनकी प्राकृतिक पशुता रहती है और उसके अनुसार वो स्वच्छंद आचरण करते हैं। मनुष्य को दोनों ओर की संभावनाएँ दे दी गई हैं, वही उसका वैशिष्ट्य है। बहुत उठ भी सकते हो और बहुत गिर भी सकते हो। इसीलिए फिर संतों ने गाया है कि बार बार मनुष्य जन्म नहीं मिलता है भाई, तुम इसका सदुपयोग कर लो, मनुष्य जन्म विशेष है। तो जब वो कहते हैं मनुष्य जन्म विशेष है, तो हमारे अहंकार के कारण हमको बड़ा भ्रम हो जाता है। हम सोचते हैं अच्छे अर्थ, ऊँचे अर्थ में ही तो विशेष है मनुष्य जीवन। मनुष्य जीवन दोनों अर्थों में विशेष है। यहाँ उठने की उद्दाम संभावना है तो पतन की भी अपार संभावना है। और अब सुनिए कि दोनों संभावनाओं का अनुपात क्या है। दोनों संभावनाओं का अनुपात है एक और नौ सौ निन्यानवे। अब बताइए, मनुष्य जन्म वरदान है या अभिशाप? उठने की संभावना है एक बटा एक हजार और जानवरों से भी बदतर गिर जाने की संभावना है नौ सौ निन्यानवे बटा एक हजार। अब बताओ, तुम्हारे साथ बड़ा भला हुआ या बुरा हुआ कि इंसान पैदा हुए? तो बाजी ले गए कुत्ते। कुत्ते कहीं बेहतर हैं। कुत्ता कुत्ता ही रहेगा, वो कुत्ता होने से नीचे तो नहीं गिरेगा ना कम से कम। इंसान कुत्तों से भी बदतर गिर सकता है और हजार में से नौ सौ निन्यानवे लोग कुत्तों से भी बदतर जीवन ही जीते हैं। कोई एक होता है जो पशु क्या मनुष्य से भी ऊपर उठ जाता है, कभी कृष्ण कभी बुद्ध कहलाता है, पर वो हजार में एक होता है और हजार में किसी एक का उदाहरण लेकर के, प्रमाण लेकर के हम ये नहीं कह सकते कि पूरी मनुष्य जाति विशेष है किसी ऊँचे अर्थ में। हजार में से एक आदमी है जो मनुष्यता की विशिष्ट संभावना का सदुपयोग कर पाता है। हजार में से नौ सौ निन्यानवे लोग तो दुरुपयोग ही करते हैं, बहुत बुरा गिरते हैं। तो इंसान पैदा होना तो बहुत बहुत खतरे की बात है।
समझ में आ रही है बात? इंसान ने वही करा है, क्योंकि वो जानता नहीं खुद को। जो ऊंची संभावना थी साकार करी नहीं, तो जो सबसे निचली चीज हो सकती है वो कर रहा है, आत्मघात। और इस आत्मघात में वो सिर्फ अपना ही नहीं नाश कर रहा, खा गया पूरी पृथ्वी को, इतनी प्रजातियों को। मैं इतनी बार ही आपसे आंकड़ा पूछता हूं, आपको अब तक तो याद भी हो गया होगा। जानते हैं ना प्रतिदिन कितनी प्रजातियां विलुप्त हो रही हैं? हम्म, अनुमान कहते हैं लगभग दस हजार। दस हजार प्रजातियां प्रतिदिन विलुप्त हो रही हैं। जो लोग कहते हैं नहीं इतनी नहीं कुछ कम भी हो रही हैं, वो भी स्वीकारते हैं कि दस हजार नहीं तो भी हजारों में ही संख्या है उन प्रजातियों की जो प्रतिदिन विलुप्त हो रही हैं। ये दिमाग चकरा जाए ऐसा आंकड़ा है, होश उड़ जाए ऐसा आंकड़ा है। प्रतिदिन हम इतनी प्रजातियां खा गए। कुछ उसमें से ऐसी हैं जो प्राकृतिक कारणों से विलुप्त हो रही हैं। जो प्राकृतिक कारणों से विलुप्त हो रही हैं वो इनमें से सिर्फ दो चार प्रतिशत हैं, बाकी सब हमारी करतूतों से, हमारे अत्याचार और हमारी क्रूरता से विलुप्त हो रही हैं। प्रजातियों की विलुप्ति की दर को हमने सौ गुना बढ़ा दिया है। प्रकृति के साधारण प्रवाह में भी प्रजातियां आती जाती रहती हैं, लेकिन जिस दर से वो मिटती हैं हमने उस दर को सौ गुना, लगभग हजार गुना बढ़ा दिया है। हमने उनकी नदियां खराब कर दी हैं, वो कैसे जिए आपको पता भी नहीं चलता, वो विलुप्त हो जाते हैं। आपने उनकी हवा खराब कर दी, आपने उनके जंगल, उनके पेड़ काट डाले, आपने उनकी जमीनें खोद डाली और आपने उनकी जमीनों को खोद खोद के उनमें जहर डाल दिया। वो मिट गए, वो बचे ही नहीं, उनका इतिहास ही खत्म हो गया। एक राक्षस था, तो कहते हैं पौराणिक कहानी है, उसने महादेव की आराधना करी तो प्रसन्न हुए, बोले क्या चाहिए? बोले जिसके सर पे हाथ रखूं वो भस्म हो जाए।
आपने असुर का उल्लेख किया तो। हम्म? हम्म। जहाँ हाथ रख दूँ, वही भस्म हो जाए। मिल गई उसको एक विशेष शक्ति, और क्या करा उसने उस विशेष शक्ति का? वो महादेव के पीछे दौड़ा, बोला इन्हीं को सबसे पहले खत्म करूँ। उस असुर का नाम इंसान है, जिसे शक्ति तो मिली हुई है, लेकिन शक्ति को संचालित करने वाला कोई सुंदर प्रकाशित केंद्र नहीं मिला है। वो है राक्षस ही भीतर से, बाहर बाहर शक्ति पा गया है। और एक राक्षस के हाथ जब शक्ति लग जाती है तो इससे खतरनाक बात, दुर्भाग्यपूर्ण बात हो नहीं सकती। हम वही राक्षस हैं जिसके हाथ शक्ति लग गई है। लेकिन फिर होता क्या है ऐसे राक्षस का? वो भाग रहा है। तो कथा कहती है कि शिव गए विष्णु के पास, बोले ये नई आफत खड़ी हो गई, ये मुझे ही दौड़ा रहा है। विष्णु बोले रुको कुछ करते हैं, आप थोड़ा इधर छुप जाइए। तो विष्णु ने एक आकर्षक स्त्री का रूप ले लिया, मोहिनी, और उसके सामने गए। तो प्रसन्न हो गया, बोले मैं तो हूं ही बड़ा आदमी, ये देखो मुझसे मिलने आई है। तो वो पूछता है बताओ क्या चाहिए? बोलता कुछ नहीं, वो मैं शिव को ढूंढ रहा था मारना है। बोले अरे शिव तो ऐसे ही है, शिव ने वरदान दे दिया और तुमने मान ही लिया कि उसके वरदान में कोई दम होगा। शिव में तो कुछ है ही नहीं, कोई वरदान वगैरह नहीं है, कहीं भी हाथ रखोगे कोई भस्म थोड़ी हो जाएगा। तो बोला हाँ ये बात, बोले जांचो पहले तो कि ऐसा कुछ है भी कि नहीं। बोला कैसे जांचे? बोले अरे अपना ही सर है ना, हाथ रखो देखो एक बार कुछ होता भी है। तो उसने रख लिया हाथ अपने सर पे, उसमें उसके प्रति भी श्रद्धा नहीं जिससे उसको मिली है शक्ति, उसे शिव पर ही संदेह हो गया। ये मनुष्य है, ये राक्षस नहीं है, जिससे उसे सब कुछ मिला, पहले वो उसको मारने दौड़ रहा है, फिर उस पर संदेह कर रहा है, और तमाम तरह के भोग को लेकर उसमें खूब आकर्षण है। तो उसने अपने ही सर पे हाथ रख लिया और कथा कहती है वो खुद ही भस्म हो गया। बहुत प्रतीकात्मक है ना कहानी ये। यदि आपके केंद्र में शिवत्व तो नहीं होगा तो आप अपना ही नाश कर लेंगे। अब तो कर लिया है।
तालकटोरा में जब दिवाली पर बात हुई थी तो उसमें मैंने विस्तार में बताया था कि अब हम जहाँ तक जलवायु परिवर्तन माने क्लाइमेट चेंज की बात है तो हम इरिवर्सिबल निगेटिव फीडबैक लूप्स में प्रवेश कर चुके हैं। अब बच नहीं सकते। अब हम मास एक्सटिंक्शन की रपटीली ढलान पर उतर चुके हैं। अब रुके रहना या वापस ऊपर चढ़ जाना या बच पाना संभव नहीं है। अब तो आप नीचे को ही फिसलते जाएँगे और नीचे फिसलने की दर भी साल दर साल बढ़ती जाएगी। मैं इस विषय में दस साल से बोल रहा हूँ। अभी कोई दस एक साल पुराना वीडियो था तो उसमें मैं चिल्ला चिल्ला के सबको आगाह कर रहा था कि पृथ्वी का औसत तापमान लगभग शून्य दशमलव सात, शून्य दशमलव आठ डिग्री बढ़ चुका है, जल्दी ही एक डिग्री हो जाएगा, जागो जागो। जानते हो आज कितना बढ़ चुका है? और मैं तब कह रहा था कि शून्य दशमलव सात आठ बढ़ चुका है, क्या कर रहे हो, उठो। और मेरे चिल्लाते चिल्लाते, देखते देखते जितना बढ़ा हुआ था उससे दूना बढ़ गया। मैं यही बहुत बड़ी बात समझ रहा था कि कहीं एक डिग्री ना बढ़ जाए औसत तापमान, एक डिग्री से बहुत आगे बढ़ गया वो हमारे देखते देखते। और ये ढाई तीन डिग्री पर भी रुकने वाला नहीं है। पहले मुझे लगता था कि रिसर्च रिपोर्ट्स पढ़ के या अंतर्राष्ट्रीय कन्वेंशंस देख करके कि हम कितनी भी बुरी इसमें परफॉर्मेंस दिखा दें, कितने भी अक्षम तरीके से व्यवहार कर लें, लेकिन हम जो <clears throat> कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह का उत्सर्जन रोकने के लिए कदम उठा रहे हैं, उससे भाई ये दो ढाई डिग्री पर तो रुक ही जाएगा। और अब मुझे लगभग निश्चित हो रहा है कि ये तीन डिग्री पर भी नहीं रुकने वाला, ये चार पाँच शायद छह डिग्री तक जाएगा। और छह डिग्री का तो मतलब ये एक, एक जीव नहीं बचेगा, कम से कम इंसान तो नहीं बचेगा। हम महाप्रलय में पूरे तरह से प्रविष्ट हो चुके हैं। पहले भी पाँच बार जब प्रजातियों का समूल विस्तृत नाश हुआ तो पाँच में से तीन बार जो कारण था वो कार्बन डाइऑक्साइड ही था।
और जब हम कहते हैं समूल नाश तो उसका मतलब ये नहीं होता कि कुछ करोड़ों लोग मर जाएँगे। उसका मतलब होता है कि पृथ्वी पर 90 प्रतिशत जो प्रजातियाँ हैं वो पूरी साफ हो जाएँगी। और मनुष्य तो बहुत जल्दी साफ होगा, क्योंकि मनुष्य प्राकृतिक रूप से बहुत असुरक्षित प्रजाति है। मनुष्य का बच्चा जितना कमजोर पैदा होता है उतना और कोई नहीं। अगर जो हमने ढांचागत व्यवस्थाएँ बना रखी हैं वो व्यवस्थाएँ ढह गईं तो मनुष्य का बच्चा जी ही नहीं सकता। और शरीर से मनुष्य जितना कमजोर है, बहुत कम प्राणी है जो शरीर से उतने कमजोर हैं। हमने अपनी प्राकृतिक क्षमताएँ बहुत हद तक खो दी हैं। अब हम अपने कृत्रिम आविष्कारों पर, स्वयं द्वारा निर्मित बैसाखियों पर निर्भर हैं जीने के लिए। आपकी खाल उदाहरण के लिए न धूप बर्दाश्त कर सकती है न जाड़ा। आपको कपड़े नहीं मिलेंगे, आप बहुत जल्दी मर जाएँगे। जानवरों की खालें अभी भी ऐसी हैं कि उन्हें कपड़े वगैरह नहीं चाहिए। अगर महाप्रलय की स्थिति बन रही है और उसमें यह हो गया कि कपड़े वगैरह उपलब्ध नहीं है ठीक से, हम ऐसे ही मर जाएँगे। गाय का बच्चा पैदा होता है, उसको कितने दिन लगते हैं अपने पाँव पे चल पड़ने में? लगभग तत्काल। कई बार जिस दिन पैदा होता है उसी दिन वो चलने लग जाता, खड़ा हो जाता है। हाँ। और मनुष्य के बच्चे को चलने में कितना समय लगता है? मनुष्य का बच्चा सबसे कमजोर बच्चों में से होता है। दस साल, बारह साल, पंद्रह साल उसको संरक्षण की जरूरत पड़ती है, तब वो जी पाता है। उसको आप जंगल में छोड़ दीजिए, आप एक हज़ार बच्चे पैदा हो उनको जंगल में छोड़ दीजिए, एक हज़ार में एक नहीं बचेगा। आप भले उनको उनकी माओ के साथ छोड़ दीजिए, भले ही वो बच्चे अब माँ का दूध ना पीते हो, साल भर से ऊपर हो गए हो, फिर छोड़ दीजिए, तो भी नहीं बचेंगे। हम इतने कमजोर हैं। और ये जो क्लाइमेट चेंज होगा, ये हमारी सभ्यता को हर तरीके से छिन्न भिन्न कर देगा। पूरी अर्थव्यवस्था ढह जानी है, पूरे के पूरे शहर डूब जाने हैं। जिन सामानों के बिना, जिन उत्पादों के बिना, चीजों के बिना आप जी नहीं सकते, उन चीजों की सप्लाई लाइंस बाधित हो जानी है। आपके पास कोई भी सामान ऐसे ही थोड़ी आ जाता है।
वो 10-20 नोड्स से होकर के गुजरता है। उसमें से एक नोड भी बाधित हो गई तो सामान आप तक नहीं पहुँच सकता। और हम ऐसे आश्रित हो गए हैं कि उन सामानों के बिना हम जीवन की कल्पना भी नहीं कर सकते अब। उदाहरण के लिए, अगर कोल फायर्ड प्लांट तक कोयला नहीं पहुँचा तो मुझे बताइए आप बिजली के बिना कितने दिन जी पाओगे? यूरोप कितने दिन जी पाएगा बिजली के बिना? अभी रूस यूक्रेन वॉर हो गया, उन तक <clears throat> गैस नहीं पहुँच पा रही है, जाड़े में हालत खराब, अब आ रहा है जाड़ा, आ चुका है वहाँ तो, क्योंकि इतनी गैस जलानी होती, इतनी गैस जलानी होती है सिर्फ जीने के लिए। तापमान जाता है शून्य से दस नीचे, बीस नीचे, तो वो फिर ऑयल जलाकर और गैस जलाकर किसी तरह जीते हैं। और यही ऑयल गैस पहुँचना बंद हो जाएगा तो जियोगे कैसे? सब मर जाओगे, एक एक दिन में करोड़ों मरेंगे। और जैसे हम हैं राक्षस, हम नरभक्षी और हो जाएँगे। हम अपनों को ही खाएँगे कि उससे क्या पता दो चार दिन अतिरिक्त मिल जाए जीने को। एक कहानी मैंने पढ़ी थी, नाम नहीं याद आ रहा, खोजेंगे मिल जाएगी, जिसमें एक व्यक्ति है और शायद रूस की, हाँ रूस में ही है, उसका जाड़े के दिन है और उसको एक जगह से दूसरी जगह जाना है और उसको बार बार चेताया जा रहा है कि दिन रहते चला जा, बर्फ बहुत पड़ रही है, जाड़े के दिन है और तापमान एकदम दस बीस तीस डिग्री नीचे है शून्य से, और उसको बोला जा रहा है तू जा, और वो किसी कारणवश देर कर देता है, आलस में, मस्ती में, फिर वो निकल पड़ता है, उसे पैदल जाना है। और बर्फ का ऐसा क्षेत्र है कि वहाँ गाँव भी निर्जन है, वहाँ जिस रास्ते से निकल रहा है वहाँ कोई नहीं, बस वो अपने कुत्ते को साथ लेके निकल रहा है। और वो निकल पड़ता है, थोड़ी देर में वो पाता है अंधेरा हो रहा है और ठंड बहुत बढ़ रही है और रास्ता दो तीन घंटे का है। वो एक डेढ़ घंटे की यात्रा कर चुका है, वापस लौटने में भी कोई समझदारी नहीं, वापस लौटने में भी उतना ही समय लगेगा जितना आगे पहुँचने में। अब उसका सारा आत्मविश्वास डगमगाने लगता है, उसको दिखने लगता है कि ठंड इतनी बढ़ गई है कि कुछ अनिष्ट ही होने जा रहा है। बात साधारण नहीं रही, बात मजाक से बहुत आगे जा चुकी है। और ठंड बढ़ती ही जाती है और ठंडी हवाएँ भी चलने लगती हैं। और फिर वो अंततः समझ जाता है कि आज अब बच नहीं सकते, तो एक पेड़ के नीचे बैठ जाता है कहानी में बड़ा विशद विवरण है कि किस तरह से उसके पास एक दिया सलाई का पैकेट होता है और उनको जलाने की कोशिश करता है, पेड़ के तनों से हम्म कुछ उतारता है, खाल, पत्तियाँ जलाने की कोशिश करता है, सब कुछ कर लेता है, पर बर्फ़ इतनी पड़ रही है कि सारे प्रयत्न असफल जाते हैं, उसका पूरा शरीर बर्फ़ से ढक गया है। तो उसके पास कुत्ता बैठा हुआ है उसका। वो अंततः कुत्ते की ओर ऐसी नज़र से देखता है कि कुत्ता दूर हो जाता है। कुत्ता समझ जाता है कि इस व्यक्ति के पास अब एकमात्र गर्म चीज़ मेरा शरीर है और अब ये मरने ही वाला है, तो अब ये आखिरी कोशिश करेगा, इसके पास एक चाकू भी है, ये आखिरी कोशिश करेगा कि मेरे शरीर को फाड़ कर थोड़ी देर के लिए मेरे शरीर के माध्यम से गर्मी पाले। लेकिन वो व्यक्ति जिस नज़र से कुत्ते को देखता है, कुत्ता पहचान जाता है कि ये क्या करने वाले हैं। जानवरों में ये प्राकृतिक इंट्यूटिव शक्तियाँ होती हैं, इसी के दम पर वो जिंदा रहे हैं। वो आपकी नज़र देख करके जान जाते हैं कि आप क्या हो। आप पाएँगे कि मांसाहारी लोगों के पास अक्सर जानवर आते ही नहीं है। आपकी शक्ल से, आपकी नज़र से, आपकी गंध से वो पहचान जाएँगे कि कुछ गड़बड़ है, ये इंसान ठीक नहीं है, इससे दूर रहो। तो कुत्ता दूर भाग जाता है और कुत्ते का कोई नुकसान नहीं हो रहा, कुत्ते को फर मिला हुआ है, उसी प्राकृतिक फर के दम पे वो बर्फ पार कर जाता है, वो अगले गांव पहुंच जाता है। ये इंसान वहीं मर जाता है पेड़ के नीचे ठंड में। इससे जो हमारी अक्षमता और असुरक्षा है उसका भी पता चलता है और हमारी क्रूरता का भी। पहली बात तो हम बहुत कमजोर लोग हैं, हम जी पाने वाले नहीं। क्या आपके पास अभी क्षमता है कि आप जाकर के जंगल से खाना जुटा लें? वो तो बाजार से अब हम अन्न भी नहीं लाते, सीधे आटा लाते हैं। क्या आम आदमी में ये अब ताकत बची है कि जानवरों की तरह जंगल पर अपना निर्वाह कर ले? तो ये जो मास एक्सटिंक्शन होगा, इसमें 80-90% प्रजातियां विलुप्त हो जाती हैं, जिसमें मनुष्य की तो निश्चित रूप से होगी। जो थोड़ी बहुत कुछ बच भी जाएंगी उनमें मनुष्य प्रजाति तो नहीं होगी। और ये सब कुछ बहुत जल्दी होगा, हम उसमें आ चुके हैं, हम चाहें भी तो अब उसको रोक नहीं सकते।
हम्म? भस्मासुर से थोड़ा बहुत मिलता जुलता जो एक मुहावरा अंग्रेज़ी में चलता है वो क्या है? फ्रैंकेनस्टीनियन मॉन्स्टर। हम वो हैं। और मज़े की बात यह है कि हम अभी भी मौज में हैं। हमें लग रहा है जीवन अपनी साधारण सामान्य गति से ही तो चल रहा है, कुछ खास थोड़े ही हो रहा है। हम्म? हमारे टाइटैनिक में छेद हो चुका है, बचने की अब कोई संभावना नहीं। लेकिन मैं अभी भी देखता हूँ बड़ी गंभीरता से दूसरे मुद्दों पे बात की जा रही है। कोई भी व्यक्ति बहुत गंभीरता से बात कर रहा हो और उस बात में क्लाइमेट चेंज शामिल ना हो तो उस इंसान को पागल जानिएगा, अपराधी जानिएगा। और बहुत गंभीरता से दूसरी बातें की जा रही हैं, ये बात वो बात, उन बातों में मैं लंबे लंबे लेख होते हैं, मैं कहता हूँ इसमें क्लाइमेट चेंज कहाँ है? ये ऐसी सी बात है कि टाइटैनिक में छेद हो चुका और बड़ी गंभीरता से बात की जा रही है कि कल कौन सी सब्जी बने। अरे तुम कल देखने के लिए जिंदा रहोगे कि कल कौन सी सब्जी बने? तुम्हें कुछ होश है कि इस वक्त कौन सा मुद्दा प्रधान है? और बहुत सारी बातें चल रही हैं और बड़े-बड़े बुद्धिजीवी हैं, वो टीवी पर आकर बोल रहे हैं, वो अखबारों में कॉलम लिख रहे हैं और भिन्न भिन्न मिसलेनियस मुद्दों पर बातें हो रही हैं। उन बातों में क्लाइमेट चेंज है ही नहीं। सबसे सुंदर होने की संभावना और भयानक कुरूपता का यथार्थ, ये है मनुष्य का चित्र। हम्म?
शिव हो पाने की संभावना, लेकिन भस्मासुर हो जाने का यथार्थ। यह है मनुष्य।